नमस्ते मित्रों, कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है आप आरोग्यता की ओर धीरे धीरे बढ़ रहे होंगे। आप सबों का मैं Narendra Kumar wellness consultant living happily में सहृदय स्वागत करता हूं। चलिए एक चीज बताइए कि क्या आप मानते हैं भोजन के प्रेम से अधिक सच्चा कोई और प्रेम हो सकता है? हाँ मित्रों, आपने बिल्कुल सही विचार किया। आप वही हैं जो आप खाते हैं। जब हमारी शब्द अपर्याप्त होने लगती है तो भोजन प्रेम का प्रतीक बन जाता है। अच्छा खाना खाने के लिए हमें चांदी के कांटे की जरूरत नहीं पड़ती, हमें जो भी मिलता है हम खा लेते हैं। हमारे लिए भोजन हमारे रिश्तेदार से आते हैं, चाहे वह किसान भाई हो, चाहे वह प्रकृति माता ही हो, या हमारे घर के सदस्य हों बनाने वाले, या व्यापारी भाई हों, यह रिश्तेदारों से ही आती है और हमें हमेशा उन रिश्तेदारों के प्रति कृतज्ञ होना चाहिए। उन खाना, इस तरह हम भोजन पर जब विचार करते हैं तो पाते हैं कि भोजन की एक संस्कृति होती है, इसका एक इतिहास है, इसकी एक कहानी है और इसका हमसे एक बहुत ही गहरा संबंध है। हाँ मित्रों, इस वीडियो में हम उसी भोजन और उसके चरित्र के बारे में बात करेंगे, जिसमें मूलतः हम बात करने जा रहे हैं सात्विक, राजसिक और तामसिक फूड की बात में। इसमें हम मुख्यतः यह देखेंगे कि इस सात्विक भोजन के क्या लाभ हैं और सात्विक आहार हम क्यों अपनाएं। हम इसमें लिस्ट ऑफ satvik food भी आपको देंगे ताकि आप इनका चयन कर सकें और यह वीडियो आपकी चेतना स्तर को तो बढ़ाएगा ही, भोजन के प्रति जागरूकता भी बढ़ाएगा, जो कि अंततः आपको एक आरोग्यता की दिशा में और तीव्र गति से आगे बढ़ाएगा। तो भारतीय आयुर्वेद शास्त्रों के अनुसार हम जो भी भोजन करते हैं उसे तीन प्रकारों में वर्गीकृत किया जाता है, जो कि हमने बताया ही, सात्विक, राजसिक और तामसिक। गुणों के अनुरूप आयुर्वेद में एक कहावत है कि कोई भी खाद्य पदार्थ जो जमीन के नीचे उगता है प्रकृति में तामसिक होता है, और जो पेड़ या पौधे के शीर्ष पर आता है जैसे पत्ते, फूल, फल, ये सब सात्विक होते हैं। प्रत्येक का, इन तीनों के प्रत्येक का हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य, जो फिजिकल एंड मेंटल वेलबींग पर एक गहरा प्रभाव पड़ता है। खाद्य पदार्थों के बारे में कुछ सरल तथ्यों को समझने से यह आपको और भी क्लैरिटी आएगी। तो सबसे पहला हम सात्विक भोजन के बारे में बात करते हैं कि सात्विक भोजन वह है जो हमारे शरीर को शुद्ध और मन को शांत करता है। यह पका हुआ भोजन है जो तीन से चार घंटे के अंदर अगर खा लिया जाए तो इसे सात्विक माना जाता है। उदाहरण के तौर पर आप कह सकते हैं ताजे फल, हरे पत्तेदार सब्जियां, मेवा, अनाज और ताज़ा दूध। इसी प्रकार अगर राजसिक भोजन के बारे में बात करें तो ये शरीर और मन को काम करने के लिए प्रेरित करते हैं। अधिक मात्रा में ये खाद्य पदार्थ अति सक्रियता, बेचैनी, क्रोध, चिड़चिड़ापन और नींद न आने का कारण भी बन जाते हैं। अत्यधिक स्वादिष्ट भोजन राजसिक के अंदर आते हैं। अगर इसके उदाहरण को लें तो मसालेदार भोजन है, प्याज, लहसुन, चाय, कॉफ़ी, तला हुआ भोजन आदि आते हैं। और अंत में बात करता हूं तामसिक भोजन का। तामसिक भोजन वे हैं जो मन को सुस्त कर देते हैं और जड़ता, भ्रम और भटकाव आदि तत्व हमारे मन में पैदा करते हैं। बासी या दोबारा गर्म किया हुआ भोजन, तैलीय या भारी भोजन और कृत्रिम जो प्रोसेस्ड फूड है इस श्रेणी में आता है। उदाहरण के तौर पर आप कह सकते हैं वह मांसाहारी भोजन, बासी भोजन, वसा का अत्यधिक सेवन, तेल और मीठा भोजन। तो यह तो तीनों का ब्रीफ हुआ। अब मैं इस वीडियो में मूलतः बात करने जा रहा हूं सात्विक भोजन के बारे में, ताकि आप सात्विक बन सकें और इस सात्विक भोजन को ग्रहण करने के लिए आप प्रेरित हो सकें, जागरूकता पैदा करने के बाद। तो सात्विक आहार का सीधा सा अर्थ होता है हल्का और स्वस्थ भोजन, लाइट एंड हेल्दी फूड। वह स्वाद के लिए भी कई चरम जो एक्सट्रीम टेस्ट होते हैं नहीं होता है। न तो बहुत मीठा होगा, न तो बहुत नमकीन होगा और ना ही मसालेदार होगा, यानी कि इतना ज़्यादा स्वीट नहीं, साल्टी नहीं, स्पाइसी नहीं, केवल मध्यम कैटेगरी का होता है, जस्ट मॉडरेट टेस्ट वाला यह होता है। सीधे शब्दों में आप कह सकते हैं सात्विक भोजन वह है जो शरीर को शुद्ध करता हो, प्यूरिफाई करता हो और मन को शांत करता हो, हमारे माइंड को काम इफेक्ट देता हो। सात्विक आहार में शुद्ध भोजन वो प्रोसेस्ड नहीं होता है, जो शक्ति में हल्का लाइट इन पोटेंसी होता है और प्राण जीवन शक्ति रिच इन प्राणा होता है, जो लाइफ फोर्स है, इससे भरा पड़ा होता है। यह हमारे तन और मन, बॉडी एंड माइंड को स्फूर्ति जो एनर्जाइज करता है। पका हुआ भोजन, कुक्ड फूड जो है तैयार करने से तीन से चार घंटा के अंदर इसे सेवन कर लेना एक सात्विक भोजन के तहत आता है। अब हम जानते हैं कि इसके लाभ क्या हैं सात्विक भोजन, हमें सात्विक आहार क्यों अपनाना चाहिए। तो सात्विक भोजन जैसा कि हमने बताया, यह हमें शांति, पवित्रता प्रदान करता है, जिसके कारण हमें दीर्घायु, बुद्धि, शक्ति, स्वास्थ्य, सुख और प्रसन्नता प्राप्त होती है। सात्विक भोजन के अगर हम नियमित सेवन करते हैं तो हमें मानसिक स्वास्थ्य, मेंटल हेल्थ और ऊर्जा में हमारी सुधार आती है, इम्प्रूवमेंट आती है, जिससे हमारी चेतना की स्थिति, जो स्टेट ऑफ our consciousness है, इसमें काफ़ी हद तक सुधार आता है। यह हमारे शरीर और दिमाग, बॉडी एंड माइंड के जो सामंजस्य है और संतुलन है, हार्मोनी एंड बैलेंस है, इसको कायम करता है। और नियमित रूप से अगर हम पान कर रहे हैं सात्विक आहार तो उच्च गुणवत्ता वाले शरीर के जो ऊतक हैं, हाई क्वालिटी बॉडी टिश्यू हैं, इनके निर्माण और पुनर्निर्माण, फॉर्मेशन और रीबिल्डिंग में भी मदद मिलती है। इन वस्तुओं का सेवन वैसे ही किया जा सकता है जैसे ये हैं, जिस प्रकार यह मिलते हैं, या बहुत ही माइनर चेंजेज करके। सात्विक भोजन पर हम जीवन भर जी सकते हैं। पदार्थों के सेवन से मन को चैन की स्थिति में रखने की शक्ति मिलती है, जिससे हमारी एकाग्रता, जो फोकस है, कंसंट्रेशन है, मिलती है और सुस्ती भी कम हो जाती है। तो यह तो था कि क्या है, इसके लाभ क्या है। अब जब आप लाभ से परिचित हो गए तो यह भी जान लीजिए कि सात्विक फूड के अंदर कौन-कौन से आते हैं। तो इसमें आते हैं चावल हैं, गेहूं हैं, जई हैं, फलियां हैं, मूंग दाल हैं, साबुत हरे चने जैसे कई अनाज हैं। और अगर सब्जियां की बात की जाए तो ताज़ी हरी सब्जियां जैसे पालक, हरी बीन्स, मध्यम मसाले वाले उबली सब्जियों को मान सकते हैं। अगर फल में माने तो अनार, सेब, केला, संतरा और अंगूर जैसे ताज़े फल को रख सकते हैं। अगर रस में रखें तो ताज़े फल और सब्जियों के रस इसमें आते हैं। और अगर फ्राइड आइटम में लेते हैं तो यह ताज़ा या हल्का भुना हुआ कोई बीज हो सकता है या नट्स हो सकते हैं, लेकिन यह फ्रेश और लाइटली रोस्टेड होने चाहिए। अब अगर और आगे बढ़ते हैं कि क्या आता है डेयरी प्रोडक्ट में, तो ताज़ा छाछ, ताज़ा दही जिसे योगर्ट कहते हैं, मक्खन है, घी है, ताज़ा दूध सात्विक होता है मित्रों, लेकिन यही पाश्चराइज होने के बाद थोड़ा सा यह तामसिक हो जाता है। नारियल का तेल, अगर तेल की बात करते हैं तो नारियल का तेल, तिल का तेल, जैतून का तेल, यह सब सात्विक फूड में आते हैं। और मसाले की बात करते हैं तो मसाले में अदरक है, इलायची है, दालचीनी है, सौंफ है, धनिया है, हल्दी है, ये सब सात्विक फूड के तहत आते हैं। अगर मीठा पदार्थ जैसे कि हनी शहद है, गुड़ जैगरी है और रा शुगर है, ये सब आप सात्विक फूड में रख सकते हैं। तो सात्विक भोजन जो है आमतौर पर ताज़ा, मौसमी और हमारे स्थानीय रीजनल भी होते हैं और सीजनल होते हैं। ये आपको बड़े ही सस्ते दाम पर भी अक्सर मिल जाते हैं। सात्विक खाद्य पदार्थों के जो सही प्रकार का जो हमारा भोजन है, भोजन से ही हमारा शरीर बना है और हमारा जो मन है वह भी भोजन पर ही है। तो केवल सही प्रकार का भोजन ही नहीं, इसे सही समय पर और उचित मात्रा में भी करना हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है आरोग्य बने रहने के लिए। अधिक खाने से सुस्ती आ जाती है, जबकि खाने के दौरान पर्याप्त तो पोषण भी नहीं मिलता है। तो आप यह नहीं मानिए कि बहुत ज़्यादा खा रहे हैं तो स्वस्थ रहेंगे, यह देखना है कि उसमें कितने न्यूट्रिएंट्स हैं। ज़्यादातर बार हम जानते हैं कि हमारा पेट भरा हुआ, लेकिन जो टेस्ट बर्ड हैं वह संतृप्त नहीं हो पाते हैं। भोजन की सही मात्रा है कप या ग्राम से हमें नहीं नापना चाहिए। जब हम अपने शरीर को ध्यान से सुनते हैं, जब आप यह कला डेवलप कर लेते हैं ट्रेनिंग के दौरान कंसंट्रेशन करके कि अपने शरीर की फुसफुसाहट भी सुनने लग जाते हैं, तब आपको पता चल जाता है वास्तविक कि कब आपको अब रुक जाना है। यानी कि अंदर की अंतरात्मा की आवाज़ होती है, वह एक सिग्नल देता है कि अब आपको नहीं खाना चाहिए। पर हम क्या करते हैं, भर पेट खाने के कंसेप्ट में उस आवाज़ को, अंतरात्मा की आवाज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं। हम सही मात्रा में सही तरह का खाना खा सकते हैं, लेकिन अगर हम अपने समय के साथ अनियमित हैं तो पूरी प्रणाली खराब हो सकती है और शरीर की जो प्राकृतिक लय है, रिदम है, सर्काडियन रिदम, यह भी खराब हो सकती है। इसीलिए हमें प्रतिदिन एक ही समय पर भोजन करना और नियमित अंतराल पर भोजन करना सबसे महत्वपूर्ण है। ऐसा माना जाता है कि खाना पकाने या खाने वाले की व्यक्ति की जो एटीट्यूड होती है, मनःस्थिति भी भोजन को प्रवाही, प्रभावित करती है। किसी के द्वारा क्रोधित होने पर पकाए गए भोजन में ऊर्जा निश्चित रूप से उस व्यक्ति की तुलना में कम होगी जिसने इसे प्यार, संतोष, कृतज्ञता की भावना से पकाया है। कुछ सुखदायक संगीत जो हैं, आप म्यूजिक जो आपके फेवरेट हैं, खाना पकाने के दौरान या खाना खाने के दौरान, या आप चैंटिंग कर सकते हैं, नाम जप कर सकते हैं, तो यह हमारे भोजन में प्राण, जीवन शक्ति, ऊर्जा को बनाए रखने में मदद करते हैं। और योग, योग तो है ही, योग आप करें ताकि आपको सही भूख लगे और खुद ही ज़्यादा न खाएं। तो इससे हम व्यक्तिगत आहार जो है यह भी हम नियंत्रित और नियमित कर सकते हैं। भोजन जो किसी के लिए अनुकूल हो सकता है और वह दूसरे के लिए हानिकारक भी हो सकता है। तो आपको खुद ही अपने विवेक का इस्तेमाल करना कि कौन सा भोजन आपके लिए लाभप्रद हो रहा है, आपके लिए किस प्रकार का भोजन आवश्यक है और किससे बचना चाहिए, यह तय करने के लिए आप आयुर्वेदिक चिकित्सक से परामर्श भी ले सकते हैं, डाइटिशियन से ले सकते हैं, न्यूट्रिशनिस्ट से ले सकते हैं।
इस तरह से अगर आपको कोई भी हेल्थ कंडीशन नहीं है, कोई हेल्थ इशू नहीं है, तो आप समय पर खाएं, यानी कि अपने मील को छह टुकड़ों में बांट सकते हैं, तीन मेजर मील और तीन माइनर मील। तो इस तरह से तीन माइनर और तीन मेजर मील मिलके आपके सिक्स मील होते हैं। जो लास्ट मील है यानी कि डिनर, रात का छठा, यह शाम के सात बजे से पहले आप फिनिश कर लीजिए। और फिर देखिए आपको सात्विक आहार जो कि हमने लिस्टेड दिया, इसके अनुसार आप खाएं और फिर आरोग्यता आपके कदम चूमेगी। ऐसी ही मेरी शुभकामनाएं हैं, आप लोग आरोग्य रहें और आप अपना बहुमूल्य समय Living Happily के साथ बिताते हैं, इसके लिए मैं Narendra Kumar Wellness कंसल्टेंट सप्रेम धन्यवाद देता हूं। फिर से नए वीडियो में आता हूं और अभी आपके लिए लाऊंगा राजसिक और तामसिक वीडियो का पूरा डिटेल वीडियो।